हेलो स्टूडेंट्स, आज सिंटैक्स में हम सीखेंगे रूल्स ऑफ Adverb. तो आइए शुरू करते हैं। The train runs fastly. Students, fastly कोई वर्ड नहीं होता है। फास्ट जो वर्ड है वो एडजेक्टिव का भी काम करता है और Adverb का भी, इसलिए यहाँ पे एल वाई हट जाएगा। The train runs fast. She went to college directly. देखिए डायरेक्टली के दो मीनिंग होते हैं। डायरेक्टली का मतलब होता है सीधे, मतलब एकदम। डायरेक्टली का मतलब है एकदम, तुरंत। तो वैसे तो ये सेंटेंस ठीक है, she went to college directly, यानी कि इसका मतलब है कि वह एकदम स्कूल चली गई। लेकिन अगर इसका मीनिंग चेंज करना हो तो इसको डायरेक्ट कर देते हैं, she went to college direct. अब डायरेक्ट का मतलब हो जाएगा कि वह कहीं नहीं रुकी, मतलब बिना कहीं रुके सीधे स्कूल चली गई। तो आप ये लिख सकते हैं she went to college direct. उसका मतलब हो जाएगा कि सीधे स्कूल गई, कहीं नहीं रुकी। और अगर डायरेक्टली रखेंगे तो उसका मतलब हो जाएगा तुरंत, कि वह तुरंत स्कूल चली गई। My sister goes always to temple. अब स्टूडेंट्स, ऑलवेज जो Adverb है उसका प्रयोग सब्जेक्ट के ठीक बाद होता है, यानी कि मेन वर्ब से पहले। और अगर वर्ब बी लगी हो, जैसे is am are was were, तो उनके ठीक बाद होता है और मेन वर्ब से ठीक पहले। तो माय सिस्टर ऑलवेज यहाँ जाएगा, गोज टू टेम्पल, ये सेंटेंस बनेगा। I am too glad to see my friend. Students, ये जो टू होता है टी डबल ओ, ये इसका मतलब होता है टू ग्लैड के बियॉन्ड द प्रॉपर लिमिट, मतलब उचित सीमा से भी ज्यादा अधिक। और जब इस टू का प्रयोग होता है स्टूडेंट्स तो ये नेगेटिव मीनिंग देता है, ये टी डबल ओ टू वाला। तो यहाँ आप इसको हटा के वेरी लिखेंगे, I am very glad to see my friend. The flower smells sweetly. Students, sweetly का प्रयोग नहीं होता है बल्कि स्वीट का प्रयोग होता है। The flower smells sweet. Kavita is much beautiful, ये एडजेक्टिव लगा है स्टूडेंट्स, और इससे पहले मच का प्रयोग नहीं होगा बल्कि वेरी का होगा। Kavita is very beautiful.
He is enough intelligent. Students इसको आप दो तरह ठीक कर सकते हैं। एक तो आप इंटेलिजेंट से पहले वेरी लगा दीजिए, ही इज वेरी इंटेलिजेंट। और अगर आपको एनफ का ही प्रयोग करना है तो एनफ का प्रयोग एडजेक्टिव के बाद होता है, पहले नहीं। ही इज इंटेलिजेंट एनफ, फिर आप ऐसे करेंगे। This story is much interesting. Students जो प्रेजेंट पार्टिसिपल होते हैं जिनमें आईएनजी का यूज हुआ हो, उनसे पहले यूज होता है वेरी का, और जो होते हैं पास्ट पार्टिसिपल यानी कि वर्ब की थर्ड फॉर्म जो एडजेक्टिव का काम भी करते हैं, उनसे पहले यूज होता है मच का। तो यहाँ आप लगाएँगे very. This story is very interesting. It is nothing else than pride. Pride का मतलब होता है घमंड। नथिंग एल्स के बाद स्टूडेंट्स देन का नहीं बट का प्रयोग करते हैं। It is nothing else but pride. Cuckoo makes its nest never. Students never का प्रयोग वर्ब के बाद कभी नहीं होता है, मेन वर्ब के ठीक पहले होता है, यानी कि सब्जेक्ट के ठीक बाद। कुकू नेवर यहां जाएगा, makes its nest. I am very afraid of darkness. Afraid के पहले स्टूडेंट्स वेरी का प्रयोग नहीं बल्कि मच का प्रयोग करते हैं, तो यहां हो जाएगा I am much afraid of darkness. This painting is really much wonderful. ये एडजेक्टिव है, इससे पहले मच का नहीं वेरी का प्रयोग होगा। This painting is really very wonderful. Lencho was in need of money badly. Badly जो Adverb होता है स्टूडेंट्स, उसका प्रयोग जो आपकी लिंकिंग वर्ब है, is am are was were जो भी होता है, उसके ठीक बाद होता है। यहाँ Lencho was badly in need of money, ऐसे होगा sentence. Alka was guilty certainly. Certainly का प्रयोग स्टूडेंट्स या तो सेंटेंस के शुरू में होता है या लिंकिंग वर्ब के ठीक बाद, यानी कि सर्टेनली अलका वाज गिल्टी या अलका वाज सर्टेनली गिल्टी हो जाएगा। He spent foolishly his money. अब ये ट्रांजिटिव वर्ब है तो फुलिशली का प्रयोग सेंटेंस के लास्ट में होगा। He spent his money foolishly. Ritu unfortunately failed. Unfortunately एक ऐसी Adverb है स्टूडेंट्स जो पूरे सेंटेंस की विशेषता बताता है, तो इसको सेंटेंस के शुरू में रखते हैं। Unfortunately Ritu failed. Honey taste sweet, ये अभी पहले भी आता है सेंटेंस। स्वीटली का प्रयोग नहीं होगा, स्वीट का प्रयोग होगा। Honey taste sweet.
They are working hardly these days. देखिए स्टूडेंट्स, वैसे तो ये भी सेंटेंस ठीक है, इसमें कोई गलती नहीं है, लेकिन अर्थ अलग हो जाएगा। मैं जो समझाता हूँ आपको। They are working hardly these days, इस सेंटेंस का मतलब है कि वे इन दिनों काम नहीं कर रहे हैं। हार्डली नेगेटिव मीनिंग देता है, वे इन दिनों काम नहीं कर रहे हैं। अगर आप इस हार्डली की जगह हार्ड लिख देंगे, H A R D, they are working hard these days, तो फिर इसका मीनिंग हो जाएगा कि वे इन दिनों कठिन परिश्रम कर रहे हैं। बस ये मीनिंग में अंतर आ जाएगा, बाकी सेंटेंस ये भी ठीक है। इसका मीनिंग है कि काम नहीं कर रहे हैं और हार्ड का मतलब हो जाएगा मेहनत कर रहे हैं। Her hair is enough long, ये एनफ का यूज एडजेक्टिव के बाद होगा। Her hair is long enough. Ritu is enough rich to buy a scooty, यहाँ भी एनफ का प्रयोग रिच के बाद होगा क्योंकि एनफ का प्रयोग एडजेक्टिव के बाद होता है। Ritu is rich enough to buy a scooty, यानी कि रितु, अ, पर्याप्त अमीर है एक स्कूटी खरीदने के लिए। More we get more we want. Students ये रूल ये है कि जब किसी सेंटेंस में मोर का प्रयोग दो बार हुआ हो और किसी वस्तु के लिए हुआ हो, जैसे कह रहे हैं मोर we get, यानी कि जितना हमें मिलता है मोर we want, उतना ही हमें और चाहिए या उतना ही हम और चाहते हैं, तो ऐसी स्थिति में दोनों मोर से पहले दा का यूज करते हैं। The more we get the more we want. Gandhi ji was too kind to help the poor. देखिए स्टूडेंट्स, मैंने अभी पहले आपको बताया कि टू का मतलब होता है नेगेटिव, यानी कि जिस सेंटेंस में टी डबल ओ टू लगा हो और ये टी ओ टू लगा हो तो उस सेंटेंस में जो है नेगेटिव सेंस आ जाती है। इसलिए आप यहाँ इस टू को हटा के Gandhi ji was kind enough, यहाँ एनफ लिखेंगे, टू हेल्प द पुअर, यानी कि गांधी जी इतने दयालु थे कि वे गरीबों की सहायता करते थे या कर सकते थे। The rich want nothing else than money, nothing else के साथ बट का प्रयोग हुआ, but money. It is nothing else than hatred, यहां भी नथिंग एल्स के बाद बट का प्रयोग है students. It is bitter cold today, bitter का मतलब होता है कड़वा, तो यहां स्टूडेंट्स जो एडवर्ब लगेगी वो बिटरली लगेगी। It is bitterly cold today, या आप ये कर सकते हैं, चाहे तो इसको हटा दीजिए, it is much cold today, ये भी लिख सकते हैं। सी फ्लुएंटली स्पोक इंग्लिश, वह तो फ्लुएंटली स्टूडेंट यहाँ भी सही है, मेन वर्ब के पहले यूज हो सकता है, लेकिन अगर आप बदलना चाहें तो इसको सी स्पोक इंग्लिश फ्लुएंटली यहाँ जाएगा। बाकी रूल ये है कि यहाँ भी ठीक है। Sugar cane taste sweetly, sweetly word नहीं यूज करते हैं, टेस्ट के बाद यूज करते हैं sweet. Sugar cane taste sweet.
She goes never to temple, यहाँ पर नेवर जो है मेन वर्ब के पहले आएगा। She never goes to temple. More one gets more one wants, जितना अधिक, जितना किसी को मिलता है उतना ही उसको और चाहिए। तो दोनों कॉम्परेटिव डिग्री से पहले द का यूज हो जाएगा। The more one gets the more one wants. Rubina explained clearly her views. अब आप इस क्लियरली Adverb को या तो रखिए मेन वर्ब के ठीक पहले, Rubina clearly explained her views, या रखिए सेंटेंस के लास्ट में, Rubina explained her views clearly. He is enough rich to buy a phone, और एनफ का प्रयोग आप करते हैं एडजेक्टिव के बाद, तो he is rich enough to buy a phone. I was too glad to meet her, यहाँ पे ये नेगेटिव सेंस हो जाएगी टू के साथ, तो आप लिखेंगे very. I was very glad to meet her. This was a much shocking news, ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है स्टूडेंट्स, I N G लगी है, तो यहाँ वेरी का प्रयोग करेंगे, मच का नहीं। This was a very shocking news. He hard sleeps in day time, यहाँ पे स्टूडेंट्स की Adverb बनेगी तो हार्डली हो जाएगा। He hardly sleeps in day time, इसका मतलब हो जाएगा कि वह दिन में नहीं सोता है। She is very interested in sports, ये आपका हो गया परफेक्ट पार्टिसिपल, जैसे ये तो था आपका प्रेजेंट पार्टिसिपल जो वर्ब में आईएनजी से बनता है, और ये एडजेक्टिव का काम भी करता है आपका, अ, जो आपका पास्ट पार्टिसिपल होता है, तो इसके पहले वेरी का नहीं मच का प्रयोग होता है। She is much interested in sports. He is bad, bad नहीं बैडली हो जाएगा, he is badly in need of money. Ritu is intelligent enough, enough का प्रयोग इंटेलिजेंट के बाद होगा, to solve the sums. The poem is much inspiring, ये भी प्रेजेंट पार्टिसिपल है स्टूडेंट्स, तो यहाँ मच की बजाय वेरी का प्रयोग होगा, very inspiring. The boy ran very fastly, fastly कोई वर्ड नहीं है तो fast, the boy ran very fast. He is in need of money badly, badly का प्रयोग यहाँ होगा इसके बाद, he is badly in need of money. Meenakshi is very afraid of dogs, afraid के पहले स्टूडेंट्स वेरी का नहीं बल्कि मच का प्रयोग किया जाता है। The train goes directly to London. अब सेंटेंस मैंने आपको पहले बता दिया था कि डायरेक्टली का मतलब होता है तुरंत, तो तुरंत तो लंदन जाएगी नहीं ट्रेन, तो इसका मतलब हम ये करेंगे कि the train goes direct to London, direct का मतलब सीधे, बीच में कहीं नहीं रुकती है। The painting is really much wonderful, wonderful से पहले मच का नहीं वेरी का प्रयोग करेंगे।
The news is very good to be true. देखिए सेंटेंस मैंने आपको भी बताए थे, कई सेंटेंस आए थे टू वाले जिनका मीनिंग नेगेटिव सेंस में निकलता है, जहाँ पे मैंने टू हटवा के वेरी लगवाया था आपका। अब यहाँ क्या होगा, the news is very good, ये वेरी की जगह टू हो जाएगा, क्योंकि इसका मीनिंग होगा the news is too good to be true, कि समाचार इतना अच्छा है कि सच नहीं हो सकता। इसको नेगेटिव सेंस में ले जाएँगे। Sarika is in the wrong certainly, certainly का प्रयोग आप शुरुआत में करिए, certainly Sarika is in the wrong या इज के बाद, Sarika is certainly in the wrong. He can not even read English, इसका मतलब है कि वह अंग्रेजी भी नहीं पढ़ सकता है। तो ये आपका जो इवन है, he can not read even, English से ठीक पहले आएगा क्योंकि इंग्लिश पर इसका प्रेशर पड़ रहा है। He can not read even English. This is the last fashion. Students, last fashion कोई नहीं होता है, लेकिन हाल ही का नवीनतम हो सकता है, तो उसके लिए आप लास्ट नहीं बल्कि latest, L A T E S T, this is the latest fashion करेंगे। We all fortunately escaped unhurt. Fortunately पूरे सेंटेंस की विशेषता बताता है, इसलिए इसको सेंटेंस के आरंभ में लिखते हैं। Certainly we all escaped unhurt. Life is nothing else than a struggle, तो नथिंग एल्स के साथ यूज करते हैं बट का, देन की जगह। My pay is enough handsome, enough handsome नहीं, या तो आप लिखेंगे my pay is handsome enough, adjective के बाद यूज करेंगे, या वेरी हैंडसम लिख सकते हैं। Go anywhere else than Pakistan, else के बाद but. Her salary was enough low to pull on, pull on का मतलब गुजारा करने के लिए, काम चलाने के लिए, तो एनफ का प्रयोग लो के बाद। Her salary was low enough to pull on. He enough spoke, तो एनफ का प्रयोग कहाँ होगा, स्पोक के बाद। He spoke enough. She looks never sad, तो नेवर का प्रयोग कहाँ होगा, मेन वर्ब के ठीक पहले। She never looks sad. He soon will return home, soon का प्रयोग या तो आप विल के बाद कीजिए हेल्पिंग वर्ब के, he will soon return home, या सेंटेंस के लास्ट में he will return home soon. Honey taste sweetly, honey taste sweet, sweetly का प्रयोग नहीं होगा। Your teacher is enough pleased, enough का प्रयोग प्लीज्ड के बाद करेंगे। Your teacher is pleased enough with your industry. Students, तो ये आज का रूल था आपका सिंटैक्स ऑफ एडवर्ब्स। आप सभी वीडियो देख रहे हैं और आशा करता हूँ कि आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलता होगा। अगर आपका कोई सुझाव हो या आपके कोई क्वेश्चन हो जो आप पूछना चाहते हैं तो वो आप कमेंट में लिख सकते हैं, मैं उनको रिप्लाई करूँगा। आपको वीडियो कैसी लगी ये भी लिख के बताएँ। थैंक्स।